हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में यहां पर मैं आपको बताऊंगा income tax return ITR one form file करना with full TDS of refund. यहाँ पर जो है मैं आपके सामने लाइव फाइल करने वाला हूँ, जिसमें जो है एसएससी का फुल टैक्स रिफंड बना हुआ है। लेकिन यहाँ पर जो है जरूरी नहीं है कि हर केस में रिफंड बने, उसके लिए आपको एक स्टेप लेना है और यहाँ पर चेक कर लेना है, क्योंकि इस बार जो है इनकम टैक्स में दो और टैक्स रिजीम है, एक ओल्ड टैक्स रिजीम है, एक न्यू टैक्स रिजीम है। जिसमें ज़्यादा बेनिफिट हो उसमें फाइल करने वाले हैं। ये इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot income tax dot G O V dot in और इसी पर ही आपको जो है अपनी रिटर्न को फाइल भी करना है और यहीं पर आपको कंपेयर भी करने के लिए मिल जाएगा कि आपको किसमें ज़्यादा बेनिफिट हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपने रिटर्न को फाइल कर पाएंगे। ठीक है, मैं यूजर आईडी जो कि पैन नंबर होता है उसके थ्रू यहाँ पर पहले लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर जो है सबसे नेक्स्ट काम पे हमें यहाँ पर आईटीआर फॉर्म फाइल करने के लिए ई फाइल में जाना है, फाइल इनकम टैक्स फॉर्म पर क्लिक कर लेना है। ठीक है, यहाँ से ninety eight twenty four twenty five online पर क्लिक करना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा I T R one simple सा फॉर्म है और इसके थ्रू जो है रिफंड जो है वो फास्ट प्रोसेस होता है। काफ़ी केस में जो है वन वीक में आई टी आर प्रोसेस हो रही है और अब यहाँ पर इनकम टैक्स से रिफंड इशू होना भी स्टार्ट हो गया है। इस तरीके से प्रोसीड करना है, प्रोसीड विद ITR 1 पर क्लिक कर लेना है। आपके सामने एक फॉर्म आएगा। इससे पहले हमें एक एक्टिविटी और करनी है। एक तो मुझे ए I S check करना है, तो यहाँ पर मैं ए I S पर क्लिक करूँगा। सेकंड मुझे फॉर्म ट्वेंटी सिक्स एस भी वेरीफाई करना है। इसमें जो भी आपके टी डी एस कटे हुए होंगे उनकी डिटेल्स आ जाएगी। अभी एकदम से हम यहाँ पर ITR Filing में नहीं जाएंगे, इससे पहले हम जो पॉइंट्स डिस्कस करने वाले हैं वो पॉइंट्स भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर जो है ट्वेंटी सिक्स ए एस, ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जितने भी आपके टी डी एस यहाँ पर डिडक्ट हो रखे होंगे सब कुछ यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। व्यू टैक्स क्रेडिट पर क्लिक करना है, असेसमेंट ईयर twenty four twenty five select कर लेना है। सेम इसी तरीके से ए I S पर भी क्लिक करना है, उसकी डिटेल्स आपको वेरीफाई करनी है। नेक्स्ट स्टेप में हम जो है कंपेयर करेंगे न्यू और ओल्ड टैक्स रिजीम को, वो भी यहाँ पर फ्रीली अवेलेबल है। डैशबोर्ड पर यहाँ पर टैक्स कैलकुलेटर का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर रहा यहाँ पर जो है फॉर्म ए I S, तो ए I S और टी I S के अंडर में पूरी डिटेल्स यहाँ पर आ रही है। सैलरी की इनकम यहाँ पर शो कर रही है, उसके अलावा इंटरेस्ट आ रहा है, सेविंग बैंक से डिपॉजिट्स आ रहे हैं, purchase of securities mutual fund आ रहे हैं। तो जहाँ पर परचेज का केस है वहाँ पर ITR 1 आप आसानी से फाइल कर सकते हैं अगर आपने केवल परचेज किया है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट किया है। जब आपकी सेल होगी तो उस केस में आपको चेक करना पड़ेगा, फिर आपको ITR 2 में जाना पड़ेगा, और अगर आपकी एफ एन ओ की ट्रांजेक्शन है या इंटरडे ट्रेडिंग वाले है फिर ITR 3 में जाना पड़ेगा। ITR 1 2 3 4 5 सबके लिए डिटेल वीडियो वहाँ पर अवेलेबल है। पर यहाँ पर हम एक ऐसा केस डिस्कस करने वाले हैं जिस केस में हम यहाँ पर फुल रिफंड करेंगे आईटीआर के केस में। ITR 1 में सैलरी के केस में इस बार जो है रिफंड मिलना इतना आसान नहीं होगा। तो डैशबोर्ड पर जाना है, यहाँ पर टैक्स, यहाँ पर इनकम टैक्स एस्टिमेटर करके एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, तो आपके सामने इस टाइप का एक पेज आएगा। यहाँ पर जो एस्टिमेट टैक्स पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपकी ओल्ड और न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से जो इनकम है वो यहाँ पर खुद से आ रही होगी। ठीक है, तो यहाँ पर।
आपको इनकम के हेड के अंडर में जो सैलरी है as per old tax regime as per new tax regime दोनों के डिटेल्स यहाँ पर आ रही होगी। ग्रोस सैलरी दोनों में सेम है। यहाँ पर जो है एग्जम्पशन मिली हुई है, क्योंकि जो कि आपका फॉर्म सिक्सटीन है वो उसमें एग्जम्पशन मिली होगी, तभी आप इसको क्लेम कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है फिफ्टी फोर थाउज़ेंड के अलग से एग्जम्पशन भी दी गई है। जो फिफ्टी थाउज़ेंड की जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है वो न्यू ओल्ड टैक्स दोनों में रिजीम में अलाउड है, इसलिए वो दोनों टैक्स रिजीम में यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर नेट इनकम आपकी आएगी। तो इस केस में देखिए यहाँ पर जो है ओल्ड टैक्स रिजीम के हिसाब से यहाँ पर कम इनकम आ रही है, जबकि न्यू टैक्स रिजीम में ज़्यादा इनकम आ रही है। वैसे सात लाख रुपए तक की इनकम पर कोई टैक्स नहीं लगता है तो इस केस में जो है फुल्ली रिफंड यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इस तरीके से कंपेयर करना है। इस केस में तो जितना पूरा पूरा टीडीएस रिफंड है, दोनों न्यू और ओल्ड दोनों टैक्स रिजीम में सेम ही बन रहा है। तो यहाँ पर ये इरेलीवेंट है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा हम किस रिजीम में फाइल कर रहे हैं। मैं आपको ओल्ड और न्यू एक ही आईटीआर के अंडर में दोनों चीज़ें भी यहाँ पर बता दूँगा कि किस तरीके से आपको प्रोसीड करने हैं। यहाँ पर मैं आपको ए I S मैंने आपको दिखा दिया है ट्वेंटी सिक्स एस। तो इस केस में क्या है, ट्वेंटी सिक्स एस में जो है दो कंपनी से सैलरी आई हुई है और यहाँ पर एक कंपनी ने टीडीएस भी डिडक्ट किया हुआ है। तो अब यहाँ पर हम I T R one file करेंगे और इस केस में जो है पूरा का पूरा रिफंड यहाँ पर बनने वाला है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो मैं यहाँ पर ये सेलेक्ट करूँगा, देन उसके बाद वही सेम प्रोसेस जो हमने स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था। और ये इसी में आईटीआर में माई प्रोफाइल में जाकर बस एक ऑप्शन आपको टिक करना होता है, उसके हिसाब से आप प्रोसीड करेंगे। यहाँ पर ये गलती मत करिएगा, taxable income is more than basic exemption limit, ये वाला ऑप्शन लीजिएगा अगर इनकम ढाई लाख रुपए से ज़्यादा है। आपकी इनकम ढाई लाख रुपए से कम है तो फिर आप यहाँ पर अदर्स भी प्रोसीड कर सकते हैं, या इनमें से कोई ऑप्शन की वजह से आईटीआर भरनी पड़ रही है तो। तो यहाँ पर ढाई लाख रुपए से ज़्यादा में पहला ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। ITR Filing में जो प्रोविजन है, इनकम आपको प्रॉपरली डिक्लेयर करनी है, उसका आईटीआर से कोई एज सच लिंक नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन में कुछ डिटेल्स आपको सेलेक्ट करनी होगी, वो मैं यहाँ पर यहीं बताऊंगा। नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट में अदर सेलेक्ट कर लेना है, सेक्शन 139 सब सेक्शन 1 सेलेक्ट कर लेना है आपको। यहाँ पर जो है देखिए न्यू और ओल्ड के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आप जो है न्यू टैक्स रिजीम में रहना चाहते हैं तो नो पर क्लिक कीजिएगा, और अगर ओल्ड में जाना चाहते हैं तो यस पर क्लिक कर दीजिएगा। यस पर क्लिक करते ही आपके जितने भी इनकम टैक्स में ऑप्शन हैं सारे डिडक्शन आपको अलाउड हो जाएगी। नो के केस में केवल स्पेसिफाइड डिडक्शन ही आपको अलाउड होगी। एक बैंक अकाउंट कम से कम यहाँ पर वैलिडेट होना जरूरी है रिफंड के लिए। देन उसके बाद कंफर्म पर क्लिक करके आगे प्रोसीड करेंगे। तो जो है आपके सामने इस टाइप से जो है ये पहला टैब कंफर्म हो जाएगा। इसी तरीके से वन बाय वन करके सारे टैब हमें कंफर्म करने हैं। अब यहाँ पर ग्रोस इनकम पर हम क्लिक करने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पर चूंकि मैंने इसको न्यू टैक्स रिजीम में पोर्ट कर दिया है, यहाँ पर न्यू टैक्स रिजीम सेलेक्ट की हुई है, इसीलिए जो है यहाँ पर डिडक्शन कम शो कर रही हैं। तो वो पर्सन स्पेसिफिक है, आप अपने फॉर्म 16 में एक बार देख लीजिएगा। मैं यहाँ पर आपको फॉर्म 16 एक बार दिखा देता हूँ। ये फॉर्म 16 है, यहाँ पर दिया गया है। इस केस में जो है जो अलाउंस है वो अलग से अलाउ किए गए हैं।
लीव एनकैशमेंट अलाउ किया गया है। तो आप ये चेक करिएगा कि आपको ओल्ड में अगर ज़्यादा बेनिफिट हो रहा है तो आप ओल्ड में सेलेक्ट कर लीजिएगा, यस करके प्रोसीड कर दीजिएगा तो आपको सारे डिडक्शन अलाउड हो जाएंगी। मैं इसी आईटीआर में आपको यहाँ पर दिखाऊंगा हाथ के आती। तो ये सैलरी यहाँ पर ऑटोमेटिकली पूरी आ रही है, पचास हज़ार की स्टैंडर्ड डिडक्शन आ रही है। अगर आपने कोई लोन लिया हुआ है तो उस केस में यहाँ पर पॉइंट आता है कि लोन के केस में जो है ओल्ड टैक्स रिजीम में तो सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में भी आपको इंटरेस्ट मिल जाता था, लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में नहीं मिलेगा। न्यू टैक्स रिजीम में लेट आउट वाले केस में मिलेगा, तो जो पर्सन लेट आउट करेगा तो उसकी रेंटल इनकम भी तो आएगी। न्यू टैक्स रिजीम में लेट आउट सेलेक्ट करके जो भी आपने रेंटल इनकम अगर प्रॉपर्टी से अर्न की है जिस पर आपने लोन लिया हुआ था, तब आपको डिडक्शन मिलेगी। ये रेस्ट्रिक्शन है। तो जो भी जिनका भी हाउसिंग लोन है उनको ओल्ड में बेनिफिट है, अगर उनका पूरा का पूरा जो इंटरेस्ट है वो दो लाख रुपए का है तो वो आपको अपने अकॉर्डिंग एक बार चेक करना पड़ेगा। वैसे मैंने हाउसिंग के केस में कितना आपको बेनिफिट मिल सकता है, टोटल पाँच लाख रुपए तक का बेनिफिट मिल सकता है, उसके लिए सेपरेट वीडियो बनाई हुई है कि हाउसिंग लोन के केस में आईटीआर में क्या क्या डिडक्शन कैसे मिलेंगी, ठीक है। जो इनकम टैक्स के जो रिफंड है उस पर भी कुछ इंटरेस्ट हो सकता है, लास्ट ईयर का आपका आ रहा हो, सेविंग बैंक का इंटरेस्ट है, डिपॉजिट का इंटरेस्ट है, ये सब चीज़ यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ रही है। उसके बाद कंफर्म पर क्लिक करके आगे प्रोसीड कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर जो है डिडक्शंस तो अलाउ नहीं होंगी, क्योंकि इस केस में मैंने आपको बताया न्यू टैक्स रिजीम में एट्टी सी सी डी टू की डिडक्शन अलाउड होती है, वो भी एज पर फॉर्म सिक्सटीन। मतलब अगर आपके एम्प्लॉयर ने इसमें डाटा अपलोड किया है, वो भी जब आपके एम्प्लॉयर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट, अगर आप किसी ऐसी एंटिटी में काम करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आती है, तब आपको एट्टी सी सी डी टू की डिडक्शन अलाउ हो जाती है, ठीक है। कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर डिडक्शंस यहाँ पर आ रही दिख रही होंगी, लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में अलाउ नहीं होंगी। इसी फॉर्म में मैं आपको ओल्ड में भी फाइल करके दिखाऊंगा अभी साथ के साथ ही। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि सभी को इसका बेनिफिट मिल जाए। जो भी एस एस सी है आई टी आर फाइलर्स वाले, इस बार उनको काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। मेरे पास काफ़ी सारे मैसेज भी आ रहे थे कि सर कौन से केस में कौन सी आई टी आर फाइल करनी है, I T R one two shares की ट्रांजेक्शन की वजह से इस बार जो है आई टी आर टू में जाना पड़ रहा है, लेकिन उसमें भी कोई टेंशन नहीं है। मैंने उसकी भी वीडियो वहाँ पर अपलोड की हुई है, आप एक बार वीडियो देख लीजिएगा। ईजी प्रोसेस है, कुछ ऐसा टफ प्रोसेस नहीं है। टैक्स पेड, तो टैक्स पेड में आपको जो भी आपके टी डी एस हैं वो एक बार यहाँ से वेरीफाई कर लेने हैं। जो डिटेल्स है अगर मैच हो रही है तो कंफर्म पर क्लिक करना है। इस केस में जो है पूरा का पूरा यहाँ पर रिफंड बन रहा है, तो रिफंड जो है ऑटोमेटिकली अलाउ होगा और ये डायरेक्ट जो है आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होगा। बैंक वैलिडेट कराना जरूरी है। कंफर्म पर क्लिक करेंगे, देन उसके बाद यहाँ पर जो है प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पर आ रहा है रिफंड, ये रिफंड अमाउंट है यहाँ पर बना हुआ है। प्रीव्यू पर रिटर्न पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपके सामने रिटर्न्स आएगी पीडीएफ में, उसको एक बार चेक कर लीजिएगा। फिर प्रोसीड टू वैलिडेट पर क्लिक करके आगे प्रोसीड करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है वैलिडेशन सक्सेसफुल आएगा, प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पर क्लिक करिएगा और जो भी रिफंड वाली आईटीआर है उनको ऑनलाइन वेरीफाई करिएगा। ई वेरीफाई पर क्लिक करना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन आ जाएंगे। आधार ओटीपी का आएगा, दूसरा डीएससी का आएगा, net banking, bank accounts, demat account. तो आप आधार ओटीपी से क्लिक करके वेरीफाई करा दीजिए। कंटिन्यू पे ओटीपी वेरीफाई कराते आपकी आईटीआर जो है फाइल हो जाएगी। अगर आपकी आईटीआर सही है और आपने करेक्टली फाइल की है तो ITR 1 को प्रोसेस होने में फिफ्टीन डेज तक का टाइम लग सकता है। उसके बाद सात दिन में आपके अकाउंट में डायरेक्ट रिफंड क्रेडिट होगा। माई डिटेल्स में जाकर माई प्रोफ़ाइल में बैंक अकाउंट्स को भी एक बार वैलिडेट कर लीजिएगा। अब इसी आईटीआर को हम यहाँ पर जो है ओल्ड टैक्स रिजीम से भी फ़ाइल करके देख लेते हैं। ओल्ड में भी सेम इसी तरीके से आपको प्रोसीड करना है। मैं यहाँ का स्टेप जो है सेम इसी तरीके से फॉलो करूँगा। बस यहाँ पर जो माई प्रोफ़ाइल के अंडर में जो हमने ऑप्शन लिया था, उसको वहाँ पर हमें ओल्ड टैक्स रिजीम में यस कर देना है बस। उसके बाद सारी की सारी जो डिडक्शन है वो ऑटोमेटिकली अलाउड होंगी। जो फॉर्म में यहाँ पर ये अलाउंस दी गई है एलटीए की, वो भी मैं यहाँ पर आपको एंटर करके दिखाऊँगा, ठीक है? तो मैं पहले माई प्रोफ़ाइल में जाकर वो डाटा वहाँ पर यस करके आगे प्रोसीड करूँगा। तो ओल्ड में जाने के लिए यस पर क्लिक करना है, देन उसके बाद यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करके आगे प्रोसीड कर देना है। देन उसके बाद ग्रोस टोटल इनकम, तो इसमें यहाँ पर जो डाटा है वो मैं आपको फ़ीड करके दिखाऊँगा। देखिए यहाँ पर सारे ऑप्शन एनेबल हो चुके हैं डिडक्शन क्लेम करने के। कंटिन्यू पर क्लिक करना है। सैलरी के शेड्यूल में अब हम यहाँ से ये डिडक्शंस क्लेम करेंगे जो कि हमें अलाउ की गई है, ठीक है। यहाँ पर एडिट पर क्लिक कर लेना है आपको। एडिट पर क्लिक करने के बाद अब मैंने जो आपको ये फॉर्म दिखाया था फॉर्म सिक्सटीन, इसमें से हम ये सेक्शन टेन डबल ए वाली जो डिडक्शन है वो हम यहाँ पर क्लेम करेंगे। मेरी जो सैलरी है वो जैसे न्यू टैक्स रिजीम और टैक्स रिजीम में जो स्टार्टिंग वाले वो ऑप्शन है वो तो सेम ही है, तो वो तो इसी तरह टाइप से यहाँ पर आ रहे होंगे। इस वाले को आपको डिलीट कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पर जो ये डेथ कम रिटायरमेंट, ये जो ऑप्शंस आपके लिए नहीं है उनको आप यहाँ पर हटा दीजिएगा। बाकी के जो डिडक्शंस आपको अलाउड की गई है वो आप यहाँ पर डालेंगे। जैसे ये वाला ऑप्शन है लीव ट्रैवल वाला, इसमें अलाउ किया गया, लीव सैलरी एनकैशमेंट वाला पर अलाउ किया गया है। तो यहाँ पर ऐड अनदर पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है ये सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, इसमें से आपको ये वाला सेलेक्ट कर लेना है टेन डबल ए, ठीक है। Earn leave encashment of retirement, ये आपको आपके फॉर्म सिक्सटीन में से ही मिल जाएगा। Five four two seven eight ये फिगर इस टाइप से एंटर करनी है, ठीक है। तो इसकी हमें यहाँ पर अलाउंस मिल गई। देखिए इस केस में जो है पचास हज़ार से ज़्यादा की जो अलाउंस यहाँ पर दी गई थी, ये आपके फॉर्म पर बे, बेस होगा। फॉर्म सिक्सटीन में जो भी आपको अलाउंस दिए गए हैं जो कि एग्जेम्प्ट हैं वो आप सारे के सारे क्लेम कर सकते हैं अपनी ITR Filing के टाइम पर, ठीक है। तो ये सैलरी मेरी इस केस में कम आ रही है। यहाँ पर हाउस प्रॉपर्टी के केस में अब जो है मुझे सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में भी इंटरेस्ट अलाउ हो गया है। सपोज करें यहाँ पर दो लाख रुपए का मेरा इंटरेस्ट है, तो अगर मैं यहाँ पर ये क्लेम कर लेता हूँ तो ये भी मेरी सैलरी से पूरा का पूरा एडजस्ट हो जाएगा। तो ओल्ड टैक्स रिजीम में फाइलिंग्स के काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। यहाँ पर जो है इनकम में काफ़ी सारी रिडक्शंस दी गई है। बाकी इंटरेस्ट तो सेम इस तरह से लेना। देखिए यहाँ पर ग्रोस टोटल इनकम कितनी कम हो चुकी है। तो एक ऐसे पर्सन जिसकी नौ दस लाख रुपए भी सैलरी है, उसके बाद सारे डिडक्शन अवेलेबल हैं, तो आसानी से क्लेम कर सकता है। एटी सी की डिडक्शन है, एटी डी की डिडक्शन हैं यहाँ पर, एटी यू की, एटी डबल डी की, तो काफ़ी सारे डिडक्शन है। एटी डबल जी की, एटी सी में भी यहाँ पर जो है आप डेढ़ लाख रुपए तक क्लेम कर सकते हैं।
तो इस टाइप से अगर आप अपनी रिटर्न में क्लेम करना चाहें और आपके पास सारे एविडेंस अवेलेबल हैं, तब आप इसको क्लेम करके आगे फाइल कर सकते हैं। टी डी में डिडक्शन आपको मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर काफ़ी सारी डिडक्शन दी जाती हैं। ये जो डिडक्शन है सेक्शन एटी सी लेकर एटी सी एटी डी वाली, इसके लिए मैंने सेपरेट अलग अलग वीडियोज़ भी बनाए हुए हैं कि मैक्सिमम डिडक्शन आप आईटीआर में कैसे क्लेम कर सकते हैं। यहाँ पर जो है कंफर्म पर क्लिक करना है, आपको आगे प्रोसीड करना है। बाकी जो टीडीएस का है वो claim same as it is tax paid तो क्योंकि वो तो आपके जो भी फॉर्म सिक्सटीन है उसमें से ऑटोमेटिकली आ रहा होगा। और इस केस में जब हमने आप डिडक्शन क्लेम कर लिया है तो उस केस में यहाँ पर रिफंड बन रहा है। हाँ ये जो हमने डिडक्शन यहाँ पर लिए जैसे दो लाख रुपए की, डेढ़ लाख रुपए की, ये एक्चुअल बेसिस क्लेम की है। क्योंकि एसएससी के पास ये सारी की सारी इन्वेस्टमेंट है, लेकिन इनके फॉर्म सिक्सटीन में न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से जो है प्रोसीड किया गया है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आपका, आपके एम्प्लॉय ने न्यू टैक्स रिजीम में टीडीएस काट दिया है तो आप ओल्ड में भी फाइल कर सकते हैं, या ओल्ड में टीडीएस काट दिया है तो आप न्यू टैक्स रिजीम में आईटीआर फाइल कर सकते हैं, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। बस आपके पास एविडेंस होना जरूरी है। अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम में जा रहे हैं, प्रीव्यू पर रिटर्न करना है, प्रीव्यू पर रिटर्न करने के बाद क्लिक करने के बाद वैलिडेट पर रिटर्न पर क्लिक करना है, वैलिडेशन सक्सेसफुल आएगा, ओटीपी से वेरीफाई कराना है। देखिए इस टाइप से आपके सामने मैसेज आ जाएगा, प्रोसीड टू वेरीफाई पर क्लिक करना है। वही रिफंड लेने के लिए आपको जो है बेटर तरीका यह है। बाकी के दो नीचे वाले ऑप्शन भी है, इसमें थर्टी डेज के अंदर अंदर आपको वेरीफाई कराना होता है। लास्ट वाले ऑप्शन में आप जो है आईटीआर की acknowledgement जो है आईटीआर वी फॉर्म को आप बैंगलोर भेज सकते हैं, नॉर्मल या स्पीड पोस्ट से आपको अलाउड होता है, ठीक है। कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, आधार ओटीपी से वेरीफाई कराना है, ओटीपी भेजिएगा, कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा, आपकी जो रिटर्न है सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। इसी तरीके से ओल्ड और न्यू टैक्स रिजीम में प्रोसेसिंग के जो टाइम है वो सेम है, रिफंड आने के टाइम भी सेम है। ये था कंप्लीट प्रोसेस, एक ही वीडियो मैंने पूरा डिटेल आपको बता दिया है। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि सभी को उसका बेनिफिट मिल जाए। इसी टाइप के काफ़ी सारे वीडियोज इनकम टैक्स, जीएसटी के यहाँ पर uploaded, I T R one two three four five और आईटीआर के स्पेशल केसेस सब कुछ यहाँ पर अपलोड किया गया है। वीडियो जरूर देखिएगा और आगे शेयर कीजिएगा। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.